Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के इस वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 14 अगस्त 2021 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। अगर आप स्टार आईक्यू पे पहली बार पहुंचे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा इस वीडियो को और इस चैनल को भी। प्यारे दोस्तों, कल आपसे एक सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा कि हरियाणा में खेल नर्सरियों की संख्या कितनी हो जाएगी अब, तो इसका सही आंसर था 1000। बहुत सारे प्यारे बच्चों ने इसका सही जवाब दिया और कुछ बच्चे तो डिटेल में भी लिखा करते हैं, तो ये तो आप लोग आदत अपनी बनाइएगा ही बनाइएगा। आज का पहला क्वेश्चन बेहद बेहद अच्छा और बहुत ही ज्यादा मीनिंगफुल क्वेश्चन है। आज के ऑलमोस्ट जो क्वेश्चन है आपको वो हरियाणा सिविल सर्विस की ओर ही ले जा रहे हैं, मतलब उसी लेवल के कुछ क्वेश्चन हैं आज के। हरियाणा को वर्ष 2020-21 में किस बैंक से देश में सर्वाधिक वित्तीय मदद मिली है? 2020-21 में कौन सा बैंक है जिसमें सब देश में पूरे भारतवर्ष में जो है सबसे ज्यादा हमें फाइनेंशियल हेल्प मिली है? इस बैंक का नाम है नाबार्ड बैंक, यानी कि डी ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, नाबार्ड बैंक जो है ना, इन्होंने हमारी कितनी मदद की है तो देखिएगा 2019-20 के मुकाबले 2020-21 में 44% जो है ना वो अधिक वित्तीय सहायता हमें मिली है और पूरे भारत में सबसे ज्यादा है। अच्छा सर, 2014-15 में जो है 468 करोड़ रुपए के मुकाबले 2020-21 की बात की जाए, कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के बावजूद भी देखा जाए तो पिछले 4-5 सालों में ये मदद का आंकड़ा ऑलमोस्ट डबल हो गया। 1030 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता लेने में सक्षम रहा हमारा हरियाणा राज्य। अब आप ये भी याद रखिएगा कि जो ये नाबार्ड बैंक है ना, इसकी फुल फॉर्म क्या है और बाकी बातें भी हम लोग जान लेते हैं। नाबार्ड बैंक की फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. कई बार एग्जाम में इस नाबार्ड की केवल फुल फॉर्म से ही सवाल बना है, तो आज आप इसी क्षण इसे याद कर लीजिएगा अगर नहीं याद है तो। और इस नाबार्ड बैंक के चेयरपर्सन का नाम गोविंद राजलू चिंताला है, ये भी याद रखिएगा। इनकी स्थापना नाबार्ड बैंक की स्थापना 12 जुलाई 1982 को, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है, ये भी याद कर लेना। चेयरमैन को आप शॉर्ट फॉर्म में डॉक्टर जी आर चिंताला भी कह सकते हो, ठीक है। तो ये बात आप लोग अच्छे से याद करना है। इसमें शॉर्ट में इतना ही याद रखना है कि 2021 में जो है 1030 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता हरियाणा को मिली, जो कि पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा है। पिछले साल के मुकाबले हमें 44% ज्यादा वित्तीय सहायता मिली है, ठीक है। बाकी और राज्यों में भी वित्तीय सहायता हुई है, लेकिन हमें तो हमारे राज्य की अच्छे रूप से याद कर लेना है, ठीक है। अच्छा, इस वित्तीय सहायता से हो क्या जाएगा सर? इस वित्तीय सहायता से सबसे बड़ा बेनिफिट तो ये होगा कि साल 2025 के अंदर हम लोग राष्ट्रीय शिक्षा नीति या न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है उसको सबसे पहले लागू हो पाने में सक्षम हो जाएंगे।
सबसे बड़ा बेनिफिट तो आगे हमारे यही है। इसके अलावा हरियाणा राज्य का जो ग्रामीण ढांचा है उसको भी थोड़ा अच्छा स्ट्रक्चर दे दिया जाएगा। बहुत सारी योजनाएं चल रही है, उन योजनाओं पे काम किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से नाबार्ड के बारे में सब कुछ मैंने बता दिया है अब आप लोगों को। अगला सवाल हमारा क्या होगा, टोक्यो ओलंपिक 2020 के विजेता एवं प्रतिभागी खिलाड़ियों को सम्मान समारोह हरियाणा के किस ऑडिटोरियम में आयोजित किया गया है? तो प्रतिभागी जितने भी खिलाड़ी थे, देखिएगा उनका तो सम्मान करना जाहिर सी बात है, भले ही वो कोई मेडल नहीं जीत पाए लेकिन ओलंपिक में सिलेक्ट होना भी एक सम्मान योग्य बात है ही, क्योंकि उसमें सिलेक्ट होने के लिए भी बहुत सारे गेम जो है वो जीतने पड़ते हैं, बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है। इस करके हरियाणा के अंदर सभी उन प्रतिभागी खिलाड़ी या पदक विजेता खिलाड़ियों को जो है इनाम दिया गया, उन्हें सम्मानित किया गया। और ये पंचकुला का एक ऑडिटोरियम है जिसका नाम है इंद्रधनुष, यानी कि बी ऑप्शन इसका ठीक रहेगा हमारा। यहाँ पे कौन कौन थे सर मुख्य अतिथि में? तो हमारे राज्यपाल जी थे श्री बंडारू दत्तात्रेय, ये माननीय राज्यपाल है। और मुख्य अतिथि में श्री मनोहर लाल खट्टर जो कि हरियाणा के मुख्यमंत्री है, और के साथ में हरियाणा के खेल राज्य मंत्री श्री संदीप सिंह। और 13 अगस्त 2021 को जो है ये हुआ है इंद्रधनुष ऑडिटोरियम में सम्मान समारोह। सर हरियाणा का कौन सा डिपार्टमेंट इसके अंदर शामिल था? तो इस डिपार्टमेंट का नाम भी याद कर लेना आप लोग, सूचना जनसंपर्क एवं भाषा विभाग हरियाणा। फिर से बता रहा हूँ, सूचना जनसंपर्क एवं भाषा विभाग हरियाणा। ये आपको यहाँ नीचे लिखा दिख भी रहा है अगर आप देख पा रहे हो तो, ठीक है। और एक बात इंपॉर्टेंट ये है कि बहुत सारे खिलाड़ियों को ऐसे चेक दिया गया। एग्जाम्पल से अगर किसी ने कांस्य पदक जीता है तो उनको 50 लाख रुपए जो है दिए गए हैं, किसी ने सिल्वर मेडल जीता है तो उनको 4 करोड़ रुपए दिए गए हैं, ब्रॉन्ज मेडल जीता है इन्होंने, ठीक है ना, इनको ढाई जो है करोड़ रुपए मिले हैं, ठीक है ना, ढाई करोड़ रुपए मिले हैं। बजरंग पूनिया को याद होगा आप लोगों को, ठीक है, जिन्होंने हॉकी टीम वालों को 50-50 लाख रुपए दिए गए हैं, ठीक है, ये बात भी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। नीरज चोपड़ा को सबको पता है 6 करोड़, रवि दहिया को 4 करोड़, बजरंग पूनिया को 2.5 करोड़, बाकी हॉकी की 9 खिलाड़ी उनको 50-50 लाख रुपए जो है वो दिए गए हैं। इस बात को आप लोग अच्छे से याद कर लेना। और कोई भी मेडल जिनको नहीं जीत पाए उनको 15-15 लाख रुपए राशि से सम्मानित किया गया है। चलिए जी, अगला सवाल हमारा है कि हाल ही में किस जिले की company institute for competitive competitiveness यानी कि आईएफसी द्वारा बुजुर्ग सूचकांक 2021 जारी की गई है? ये कंपनी है प्यारे बच्चों आईएफसी कंपनी हरियाणा के गुरुग्राम की, यानी कि सी ऑप्शन इसका ठीक रहेगा। इन्होंने क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए जो है एक बहुत ही अच्छा सा इंडेक्स जो है वो जारी किया है, याद रखिएगा आप लोग। इस कंपनी ने जीवन की गुणवत्ता की रैंकिंग जारी की है बुजुर्ग सूचकांक 2021। ये बेसिकली प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद जो कि आपके इकोनॉमिक जो आपका इकोनॉमिक अफेयर वाला जो कमीशन है उसमें उसी के जो अध्यक्ष हैं डॉक्टर विवेक देबरॉय, उन्होंने स्टार्ट किया है बुजुर्गों के नेतृत्व वाली जीवन की गुणवत्ता को मापने के लिए। सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती रहती है तो वैसे वैसे बुजुर्गों के जो रीजनेबल पैटर्न्स होते हैं उनकी स्टडी करना, उम्र बढ़ने के साथ साथ बुजुर्गों की कैसे हेल्प की जा सकती है, ठीक है। चार मेन डोमेन है इसके अंदर। डोमेन चार मेन कौन कौन से हैं? एक तो है स्वास्थ्य, एक है सामाजिक कल्याण, एक है वित्तीय कल्याण, एक है आय सुरक्षा। इन चारों पे विशेष दौर भाई हो सकता है उनका जो है ना स्वास्थ्य के, क्योंकि बुजुर्ग होने के बाद में स्वास्थ्य तो बिगड़ना होता ही होता है, तो उस पर थोड़ा ध्यान रखा, रखा जाए, समाज में थोड़ी उनकी इज्जत रखी जाए, फाइनेंशियली उनकी हेल्प की जाए और कुछ टाइम तक जो है उनकी फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी बनी रहे। ये सारी बातें आप लोगों को यहाँ से याद रख लेनी है। और जो ये आईएफसी कंपनी है, ये इसका हेडक्वार्टर हरियाणा के गुरुग्राम में है। इसके अध्यक्ष का नाम जो है प्रोफेसर अमित ठाकुर है, ये बात भी आप लोग याद कर लेना। और जो प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद है ना, इसका मतलब यह है कि प्रधानमंत्री को आर्थिक और संबंधित मुद्दों पर सलाह देने के लिए एक स्पेशल गठित किया गया पैनल है, जिसके अध्यक्ष का नाम डॉक्टर विवेक देबरॉय है। बाकी और बहुत सारे मेंबर है और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर पड़ता है। इसी से जुड़ा हुआ एक बहुत ही प्यारा सा सवाल है कि रिलेटिवली एज्ड स्टेटस में हरियाणा को कौन सी रैंक मिली है? रिलेटिवली एज्ड स्टेटस के अंदर हरियाणा को तीसरी रैंक मिली है, याद रखना सी ऑप्शन इसका ठीक रहेगा। इसका मतलब है ये कि बुजुर्गों की आबादी के जैसे जैसे आबादी बढ़ रही है तो उन बुजुर्गों की जितनी भी आबादी है उनकी जितनी भी ज़रूरत है उनको समझा जाए, उनके जितने भी अवसर है उनको समझा जाए और उनको जो है ना स्वास्थ्य या यूं कहिएगा और बहुत सारी चीज़ें हैं उनको मुहैया करवाई जा सके। आप देखो रिलेटिवली एज्ड स्टेटस में जो है नंबर वन पे रहा है हिमाचल प्रदेश, नंबर दो पे उत्तराखंड, नंबर तीन पे हमारा हरियाणा, चार पे और सबसे लास्ट में इस रैंकिंग में गुजरात है। और एज्ड स्टेटस ओवरऑल देखा जाए तो नंबर वन पे राजस्थान है, नंबर दो पे महाराष्ट्र, तीन पे बिहार और लास्ट में इसमें तेलंगाना पे आ रहा है। उत्तर पूर्वी राज्यों में नंबर वन पे मिजोरम है, दो पे मेघालय, तीसरा मणिपुर, लास्ट में अरुणाचल प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेशों में नंबर वन पे हमारा ही जो राजधानी कहिए, हमारा ही हिस्सा कहिएगा, चंडीगढ़ है, दादरा नगर हवेली है, उसके बाद में दादरा नगर हवेली, दमन दीव एक साथ ही है। अब अंडमान निकोबार द्वीप समूह लास्ट में जे एंड के पड़ता है। तो ये बात है आपको अच्छे से याद करनी है। दोनों तीसरा और चौथा सवाल बहुत ही ज्यादा प्यारे सवाल थे। हरियाणा की किस कंपनी ने तेलंगाना में और सौर ऊर्जा तेलंगाना में सौर ऊर्जा परियोजना और उत्तराखंड में जल विद्युत परियोजनाओं का अधिग्रहण किया है? तो इस कंपनी का नाम है रिन्यू पावर कंपनी, यानी कि बी ऑप्शन इसका ठीक रहेगा हमारा। रिन्यू पावर कंपनी ने जो है ये दो प्रोजेक्ट है 2850 करोड़ के, इन्हें अधिग्रहण किया है रिसेंटली। रिन्यू पावर ने जो है निन्यानवे मेगावाट की जल विद्युत परियोजना है जो कि सिंगोली भटवारी जल विद्युत परियोजना उत्तराखंड के अंदर है, और तेलंगाना में 260 मेगावाट और 330 मेगावाट पीक जो है इन परियोजनाओं को दो इन दो परियोजनाओं के समझौतों पे हस्ताक्षर किया। अट्ठाईस सौ अस्सी, अट्ठाईस सौ पचास करोड़ रुपए की दोनों परियोजना है, इस बात को आप याद करना।
जल विद्युत परियोजना जो है ये लार्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा जो है ये बनाई गई है एक प्रकार से, या यूं कहिएगा इसी कंपनी के द्वारा ही चलित है, ये उत्तराखंड के अंदर है ये, ठीक है। और दूसरी सौर ऊर्जा परियोजना जो है वो तेलंगाना की है, ठीक है। और ये बात आप लोग ये याद कर लेना कि 2025 तक एक 18 गीगावाट क्षमता पहुंचाने का लक्ष्य है रिन्यू पावर कंपनी का, क्योंकि हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी पे जोर दे रहे हैं। कार्बन बहुत ज़्यादा उत्सर्जित हो रहा है, कार्बन जो है कार्बन की वजह से प्रदूषण लगातार फैल रहा है, इस वजह से ये कंपनी ऐसा कर रही है। इस कंपनी का हेडक्वार्टर हमारे हरियाणा के गुरुग्राम में है और इसके अध्यक्ष का नाम जो है सुमंत सिन्हा है। एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत में ग्रीन हाउसिंग के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ग्रीन हाउसिंग के लिए आईआईएफएल होम फाइनेंस के साथ में समझौता किया है, यानी कि ए ऑप्शन इसका ठीक रहेगा हमारा। एशियाई विकास बैंक ने कम कार्बन उत्सर्जन और कम पानी, अच्छी जीवन शक्ति, इस तरीके के घर बनाने के लिए आईआईएफएल के साथ में समझौता किया है, ताकि लोग जैसे एयर कंडीशन है वगैरह वगैरह का कम प्रयोग करें, जिस घर ऐसा कुछ घर बनाया जाए जिससे कार्बन कम निकले, पानी भी थोड़ा कम निक-, कम वेस्ट हो, अच्छे से अच्छी एफिशिएंसी आए, ऐसे के लिए जो है ये समझौता किया गया है। इस बात को आप लोग याद कर लेना, ठीक है ना। India home India info finance company है ये पूरा, ठीक है ना, होम फाइनेंस लिमिटेड कंपनी, इसके साथ में हाथ मिलाया है। ये इस परियोजना का कुल लागत है एक million dollar. Urban climate change करने के लिए ही ऐसा किया गया है। भारत में सस्ते आवास के लिए, ठीक है ना, 0.15 मिलियन का योगदान भी दे रहा है, ठीक है। तो ये बातें आप लोगों को याद करनी है। 2022 तक सभी के लिए ऐसे घर बन जाएंगे जिसमें कम खपत होगी हर चीज की और ज्यादा से ज्यादा जो है ना एफिशिएंसी होने वाली है। होम फाइनेंस जो कंपनी है, इस कंपनी के अध्यक्ष श्री एस श्रीधर है, इसका हेडक्वार्टर भी हरियाणा के गुरुग्राम में ही पड़ता है। इस बात को भी आप याद रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने डिजिटल बैंकिंग धोखाधड़ी के खिलाफ अपने नए जन जागरूकता अभियान के लिए किस ओलंपिक पदक विजेता को शामिल किया है? तो ये ओलंपिक पदक विजेता है नीरज चोपड़ा, इनको शामिल किया है, यानी कि ए ऑप्शन इसका ठीक रहेगा। बैंकिंग अवेयरनेस में काम करेंगे, ये लोगों को बताएंगे कि लोगों से अपना जो है वो ओटीपी शेयर करना गलत है, लोगों को अपना अकाउंट नंबर की जितनी भी अकाउंट नंबर या अकाउंट से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो बतानी गलत है, क्योंकि लोग बैंक फ्रॉड कर लेते हैं, ठीक है। सीवीवी नंबर हुआ, ओटीपी नंबर हुआ, एटीएम पिन हुआ, ऐसी चीज़ें किसी का भी शेयर नहीं करनी। पानीपत के रहने वाले हैं ये, कोई मुझे बताएगा कमेंट में पानीपत का इनका गांव कौन सा है और इनका जन्म कब कब हुआ है? मैंने भी एक दिन बताया था आपको, एक स्पेशल वीडियो बना के, आप मुझे बताइएगा। 2020 में पुरुषों की जो है ये भाला बैंक में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है ओलंपिक के अंदर। 2018 के अंदर राष्ट्रमंडल और एशियाई खेलों दोनों के अंदर इन्होंने गोल्ड जीता था और स्वतंत्र भारत के पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने ट्रैक एंड फील्ड में गोल्ड मेडल जीतने वाले एथलीट बने हैं। 2018 में इन्होंने अर्जुन अवार्ड से जो है इन्हें सम्मानित किया गया था।
आरबीआई के राज्य, आरबीआई के जो गवर्नर हैं, ठीक है ना, आप गवर्नर मतलब हिंदी में राज्यपाल कहो या गवर्नर ही कह दो ठीक रहेगा, शक्तिकांत दास है। हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र में है। 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी, 1934 अधिनियम के तहत, ठीक है। और ये याद रखिएगा कि 1949 में इसका जो है वो हुआ था राष्ट्रीयकरण। चलिए जी, इसी के साथ में इस लेक्चर का समाप्त हो जाता है। इस लेक्चर को मैं समाप्ति की ओर ले जाता हूं। आप लोग मुझे एक सवाल बताइए, देश के पहली बार आ, किस जिले में मुख्य डाकघर का लेटर बॉक्स सुनहरा किया गया है? हिसार, पानीपत, करनाल, सोनीपत। बताइए विस्तार से इसके बारे में। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।